आप लोग phone खरीदने से पहले क्या देखते हो? क्या उसकी स्पेसिफिकेशन शीट देखते हो? क्या उसका प्रोसेसर वगैरह देखते हो? क्या ये देखते हो कि उसके अंदर कितने मेगापिक्सल का कैमरा या फिर रैम है की बैटरी है? यार ये सारी चीज़ें तो देखनी चाहिए, लेकिन मैं आप लोगों को एक बात बताता हूँ, ये सारी जो चीज़ें हैं ना, ये ऑन पेपर काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है और इसका मतलब कभी ये नहीं होता कि ऑन पेपर आपको जितने अच्छे phone देखने को मिल रहा है, मतलब जितना अच्छा वो देखने में लग रहा है, रियलिटी में वो उतना ही अच्छा हो। चलिए आज इसी के बारे में बात करते हैं और एक पता लगाते हैं कि स्पेसिफिकेशन ज़्यादा मैटर करती है या फिर रियल वर्ल्ड का जो यूजर एक्सपीरियंस या फिर जिसे कहा जाता है एक्सपीरियंस जो कंपनीज देती है वो ज़्यादा मैटर करता है। इस बात को आज एक क्लियर करते हैं। तो वेल अगर वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले बात करें तो जो स्पेसिफिकेशन शीट देख के मोबाइल phone खरीदने की प्रथा है ना यार, ये बहुत ज्यादा पुरानी है और इसका फायदा ये रहता है कि स्पेसिफिकेशन शीट में आप बड़ा नंबर देखते हो और बड़े नंबर को समझ लेते हो, वो अच्छा होता है। जैसी कंपनीज आप लोग को पता है ना बड़ी बैटरी डालने के लिए एमएच बढ़ा देती है, खैर उससे भी फर्क पड़ता है, मेगापिक्सल ज्यादा कर देती है, नंबर ऑफ कैमरा ज्यादा कर देते हैं, ज्यादा नंबर ऑफ कोर्स डाल देते हैं प्रोसेसर में, या फिर ज्यादा नंबर वाला जो प्रोसेसर होता है वो डाल देते हैं। यार ये सारी जो कहानी वो चलती रहती है। एग्जैक्टली क्या रहता है कि नंबर से जज कर पाना किसी भी चीज़ को बहुत ही ज़्यादा आसान रहता है, यानी कि जिसका ज़्यादा बड़ा नंबर है वो ज़्यादा अच्छा, मतलब ज़्यादा मेगापिक्सल ज़्यादा अच्छी इमेज, ज़्यादा बड़े नंबर का प्रोसेसर तो ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा आसान रहता है और इसलिए जो लोग हैं ना वो इसके पीछे आ जाते हैं। लेकिन ये सारी बातें ना ये हमेशा ट्रू नहीं होती। इसके काफ़ी अच्छे एग्जाम्पल्स हैं, मतलब काफ़ी ऐसे फ़ोन्स हैं जो कि ऑन पेपर अच्छे थे लेकिन रियल वर्ल्ड में उतने ज़्यादा अच्छे कुछ परफॉर्म नहीं कर पाए। एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है मोटो जी फोर प्लस का, हीटिंग इश्यूज के साथ वो बदनाम रहा, वन प्लस टू भी बदनाम रहा था। ऐसे ऐसे गूगल पिक्सल वन के अंदर काफ़ी सारे इश्यूज देखने को मिले थे जो कि सॉफ्टवेयर परफॉर्मेंस के लेवल पर आपको देखने को मिले थे। तो और इस टाइप की जो चीज़ें है ना वो नहीं नहीं है, वो काफ़ी लंबे समय से होती जा रही है। और ऐसा नहीं कि एक कंपनी के साथ, इवन samsung के साथ भी ऐसा हुआ है, शाओमी के काफ़ी सारे phone के साथ ऐसा हुआ है और आने वाले समय इस टाइप की छोटी छोटी चीज़ें होती रहेंगी। लेकिन फिर मेन बात आती है कि आखिर स्पेसिफिकेशन नहीं देखनी तो आखिर एग्जैक्टली देखना क्या है। तो देखना वो होता है कि एग्जैक्टली में उसका यूजर एक्सपीरियंस कैसा है, यानी कि phone का एक्सपीरियंस कैसा है। मतलब काफी अच्छा एग्जांपल है। जनरली आईफोन लोग इसलिए खरीदना पसंद करते हैं और उसके लिए इतना ज्यादा पैसा देना इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि बदले में उन्हें एक प्रीमियमनेस और एक एक्सपीरियंस मिलता है। एक काफी अच्छा एग्जाम्पल है। जनरली आईफोन में तीन जीबी रैम देखने को मिलती है, लेकिन वो चार जीबी आठ जीबी रैम वाले android phone को धूल चटा सकता है। बारह जीबी रैम के android phone को कोई चार जीबी रैम वाला जो आईफोन होता है वो उससे पीछे छोड़ सकता है। वेल ये बातें फैक्ट हो जाती है। अब ऐसा इसलिए क्योंकि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच में जो इंटीग्रेशन है ना वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और इस टाइप का जो लेवल का जो ऑप्टिमाइजेशन होता है ना हमें android सेट में देखने को नहीं मिलता। इवन ये जो परफॉर्मेंस और जो स्मूथनेस होती है ना वो बहुत ही छोटा पार्ट हो जाता है। जनरली जो लोग हैं ना वो नोटिस करते भी नहीं है कि phone के अंदर ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर या मिड रेंज प्रोसेसर, क्योंकि आज के समय में जो मिड रेंज प्रोसेसर है ना उनमें भी लोगों को पता नहीं चलता कि एग्जैक्टली वो यूज़ क्या कर रहे हो, और जो जनरल अगर लेवल पर अगर परफॉर्मेंस अच्छी मिल रही है तो उसे अच्छा ही माना जाता है। लेकिन इसके आगे चल के कुछ ऐसी चीज़ें जो एक महंगे phone को थोड़ा सा अलग बनाता है और एक्सपीरियंस में वैल्यू ऐड करती है। एक काफ़ी अच्छा एग्जांपल है हैप्टिक फीडबैक का। हैप्टिक फीडबैक कभी भी आपको बीस हज़ार के अंदर वाले phone में इतना अच्छा देखने को नहीं मिलता, लेकिन जैसे तीस चालीस हज़ार में जाते हैं वहाँ पे हैप्टिक फीडबैक की क्वालिटी बढ़ जाती है। इसके बाद जैसे अगर आप प्रीमियम कैटेगरी के अंदर जाते हैं वहाँ पे हैप्टिक फीडबैक बढ़ जाता है और इस टाइप की चीज़ें जो होती है ना वो एक्सपीरियंस में ऐड करती है। ऐसे ही AMOLED screen high refresh rate display के साथ ये चीज़ ऐड करती है। ऐसे ही कैमरास के मेगापिक्सल है ना, बजट फोन्स में या फिर मिड रेंज तक आपको काफ़ी अच्छे एक्साइटमेंट दिलाते हैं कि ज़्यादा नंबर कैमराज है, ज़्यादा नंबर ऑफ मेगापिक्सल्स हैं। लेकिन जब आप थोड़े हाई लेवल पे जाते हो ना, मतलब किसी अच्छे खासे प्रीमियम रेंज में, तो वहाँ मेगापिक्सल से ज़्यादा ये देखा जाता है कि एग्जैक्टली इमेज में क्वालिटी कैसी देखने को मिल रही है और इमेजेस का जो फाइनल आउटपुट आ रहा है ना, वो ये नहीं देखा जाता कि इसमें से 108 मेगापिक्सल की इमेज आ रही है, इसमें से 48 मेगापिक्सल की आ रही है तो 108 की बेटर होगी। रियल आउटपुट कैसा है वो चीज़ देखी जाती है। तो कहने का मतलब यह है कि स्पेसिफिकेशन शीट पे ब्लाइंडली ट्रस्ट करना एक समझदारी भरा फैसला नहीं है। स्पेसिफिकेशन शीट देखो, दो phone को कंपेयर करने में उसको हेल्प मिलती है, ये बात है, लेकिन कभी भी स्पेसिफिकेशन शीट देखकर ही phone लेना ये समझदारी नहीं है। मतलब अगर स्पेसिफिकेशन शीट देख के phone लेना है मतलब तो आप तो कोई सा भी phone ले सकते हो। और जनरली अगर स्पेसिफिकेशन शीट देख के phone लेना होता ना लोगों को, तो आईफोन तो कभी बिकते ही नहीं यार। आईफोन तो ऑन पेपर मतलब 12 मेगापिक्सल का कैमरा देते, तीन कैमरा देते, जबकि बीस हज़ार के अंदर android phone में चार चार कैमरे आ जाते हैं। कई बार AMOLED screen high refresh rate display देखने को मिल जाता है। मतलब ऑन पेपर आपको काफ़ी अच्छी चीज़ें आपको बीस हज़ार से कम के phone में देखने को मिल जाती है, लेकिन तब भी जो लोग हैं ना वो ज़्यादा महंगा खर्चा करके भी महंगा phone लेना पसंद करते हैं। एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है, चलो आईफोन को जाने देते हैं, आईफोन की एक अलग कैटेगरी है। OnePlus का एग्जांपल लेते हैं। OnePlus के इतने सारे समय से जो अपने phone के प्राइसेस क्यों बढ़ाते हुए जा रही है, क्योंकि वो कंसिस्टेंट यूजर एक्सपीरियंस देते हैं। यानी कि ऑक्सीजन ओएस है उनके पास, ऑक्सीजन ओएस उनका ऑप्टिमाइज है, अपडेट्स जल्दी देते हैं और लोगों को एक काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस android साइड में देखने को मिलता है, कोई ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलते और काफ़ी सारी चीज़ें एक बैलेंस phone देखने को मिलता है। यही एक रीज़न है कि आज के समय में वो फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का phone लाते हैं, फ्लैश सेल में उसे रखते हैं और फ्लैश सेल में बिक जाता है वो phone. Xiaomi के कोई भी phone में अभी ऐसी हिम्मत नहीं है कि वो अपना पचपन हज़ार का phone ऐसे फ्लैश सेल में बिके। एम आई टेन आया, लेकिन एम आई टेन से ज़्यादा जो हाइप अभी भी है ना वो वन प्लस एट प्रो की है। सिमिलरली OnePlus Nord अभी रिलीज हुआ भी नहीं है, लेकिन लोग उसको इंतजार कर रहे हैं क्योंकि लोग एक्साइटेड है, क्योंकि लोग जानते हैं कि OnePlus है एक प्रीमियम क्वालिटी देता है और वो चाहते हैं कि तीस हज़ार से कम में क्या चीज़ वो लेके आ सकता है। और डेफिनेटली जब वो तीस हज़ार से कम में आएगा तो मेरे को लगता है कि वो भी one of the best selling phone हो सकता है। सिमिलर केस OnePlus टीवी के साथ हुआ था जब थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ उन्होंने अपना OnePlus TV thirty two inch release किया था। यार ये बात हो जाती है। ऐसे ही samsung की है, samsung क्या करती है कि अपने जो महंगे phone होते हैं वहाँ पे अलग से एक्सपीरियंस देने की कोशिश करती है। काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है नोट सीरीज का। नोट सीरीज को सिर्फ इसलिए खरीदा जाता है क्योंकि उसके अंदर आपको एस पेन देखने को मिलता है और जो बिजनेस प्रोफेशनल है ना वो उस एस पेन के एक्सपीरियंस और जो यूज होता है ना उसके लिए खरीदते हैं। जनरली आपको किसी दूसरे phone में एस पेन देखने को नहीं मिलता, ये बात हो जाती है। ऐसे ही आईफोन है तो जनरली आईफोन को तो पहली बात प्रीमियमनेस होती है, कई बार लोग शौक के तौर पे खरीदते हैं, कई बार दिखावे के तौर पे खरीदते हैं। लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज में जो आईफोन है ना इकोसिस्टम का पार्ट है एप्पल के, इसलिए खरीदा जाता है और एप्पल के इकोसिस्टम का एक सेंट्रल पीस है। मतलब कि अगर आईफोन है आपके पास और सारे एप्पल के प्रोडक्ट्स हैं तो सब आपस में बहुत अच्छे तरीके से चलते रहेंगे, लेकिन अगर वहाँ पे आपने आईफोन हटा के android को डाल दिया तो कहानी उल्टी पड़ जाती है वहाँ पे। तो तो कहने का मतलब ये है कि एक्सपीरियंस की जो प्रायोरिटी रहती है ना वो कंपैरेटिवली ज़्यादा रहती है, और हमेशा स्पेसिफिकेशन देख के phone खरीदना ये थोड़ी समझदारी भरा फैसला नहीं होता। मतलब मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि जब भी अगर आप कोई phone लेना चाहते हो तो एक बार उसको हाथ में लेके एक्सपीरियंस करके देखो कि हाथ में इन हैंड फील कैसा आ रहा है, रियलिटी में आपको उसका कैमरा अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा, रियलिटी में phone आपको चलाने में कैसा लग रहा है, उसका यूआई सॉफ्टवेयर वो कैसा लग रहा है, और उसके बाद डिसाइड करो कि एक्जैक्टली वो phone लेना है कि नहीं लेना। कई बार ऑन पेपर देख के चीज़ें अच्छी लगती हैं, लेकिन at the end of the day या फिर लॉन्ग टर्म में कई बार चीज़ें प्रॉब्लम कर जाती हो। कई बार लगता है कोई phone उसकी स्पेसिफिकेशन अच्छी नहीं है, कई बार वो अंडररेटेड लगता है, लेकिन कुछ टाइम के बाद वो काफ़ी अच्छी चीज़ ले लेता है। वेल, हमेशा बात सही नहीं रहती, हमेशा हाई स्पेसिफिकेशन वाली चीज़ में भी कई बार आपको अच्छी वैल्यू फॉर मनी मिल जाती है, तो वो भी काफ़ी अच्छी डील होता है। काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है Poco एफ वन का, वहाँ पे काफ़ी अच्छा ऐसी चीज़ आपको देखने को मिली थी। खैर ये सारी बातें चलती रहेंगी, लेकिन मेरा आप लोगों से फाइनली सवाल ये है कि आप लोगों की चॉइस क्या है, आप लोग स्पेसिफिकेशन को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हो या एक्सपीरियंस को देते हो? ये बात कमेंट में बताना ना भूलना। और अगर वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.